हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। फाइनली iOS 16 सीरीज का एक जो है वीडियो हम आज आपके लिए लेके आ रहे हैं, क्योंकि 16.6 का डेवलपर Beta 3 एप्पल ने कर दिया रिलीज। अभी तक iOS 17 के काफी सारे वीडियो आप देख चुके होंगे और 17 अगर डाउनलोड इंस्टॉल आपने नहीं किया है, आप करना चाहते हैं फ्री में, तो उसका भी वीडियो जो है कल परसों में हमारे चैनल पे आपको देखने मिल जाएगा। लेकिन अभी बात करें थे iOS 16.6 के डेवलपर बेटा की, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं और 16.6 का फाइनल स्टेबल वर्जन आपके सभी के iPhone पे आने वाला है। और अगर आप अभी फिलहाल जो है iOS 17 नहीं चला रहे हो या फ्यूचर में जब तक के Apple public stable version launch नहीं करता iOS 17 का, तब तक आप वेट करना चाहते हो, तो आपके लिए iOS 16.6 के ऊपर नजर रखना जो है ये इंपॉर्टेंट चीज है। अब यहाँ पे शुरू कर देते हैं हमारी इस वीडियो को Update size से। तो Update size जो है इस अपडेट का वो आया है 537.3 MB का मेरे iPhone 14 प्लस के ऊपर। मेरा 14 प्रो मैक्स है, उसके ऊपर मैं iOS 17 चला रहा हूँ। इस अपडेट को करने के पहले का मेरे iPhone का आपको डेटा बता देता हूँ, जहाँ पे 16.6 ही था iOS version, लेकिन उसका बेटा वर्जन लगता Beta 2 था। यहाँ पे अवेलेबल फ्री स्पेस जो है 64 GB के आसपास थी और जो build number था अपडेट से पहले उसके एंड में डी था और यहाँ पे जो modem फर्मवेयर नंबर था वो था 1.80.00। अपडेट के बाद जो अवेलेबल फ्री स्पेस है वो अराउंड 500-600 MB से कम हो गई है, यहाँ पे देख सकते हैं आप। अपडेट के बाद भी build number जो है उसके एंड में डी ही है, तो यहाँ पे इसके बाद शायद हमको डायरेक्टली ए देखने मिलेगा। और अपडेट के बाद आपको एक नया modem फर्मवेयर देखने मिलेगा जो है 1.80.01। अब इस वाले अपडेट के अंदर क्या कुछ नया है वो बता देता हूं मैं आपको। देखिए ये जो है ये छोटे छोटे अपडेट्स है जिसमें बग फिक्सेस के ऊपर ही ज्यादा ध्यान देने वाला है एप्पल, क्योंकि iOS 17 ऑलरेडी आ चुका है और उसके ऊपर जो है एप्पल का ज्यादा फोकस रहेगा ताकि उसको स्टेबल बनाया जाए सितंबर तक। फिर भी जो कुछ यहाँ पे है वो बता देता हूँ। यहाँ पे आपने देखा होगा iOS 16.6 के बेटा 1 में यहाँ पे कॉन्टैक्ट की वेरिफिकेशन करके एक चीज आई थी, तो कॉन्टैक्ट की वेरिफिकेशन अब यहाँ पे मेन्यू के अंदर आपको देखने नहीं मिलेगा। ये आईक्लाउड की एक सेटिंग रहेगी आपकी, जहां पे आप अगर किसी से बात कर रहे हैं तो सामने वाला आपसे आपका कॉन्टैक्ट की जो है वो वेरीफाई करवा सकता है ताकि उसको पता चल जाए कि आपसे ही वो बात कर रहा है। जैसे यहाँ पे मेरे ऑफिस में देख सकते हैं काफी सारे फोन है, एक ही एप्पल आईडी पे रहते हैं। मैं अगर अपने कॉन्टैक्ट से बात कर रहा हूँ आई मैसेज के जरिए से, तो वो कैसे श्योर होगा कि मेरे ऑफिस का कोई एम्प्लॉय उससे बात नहीं कर रहा मेरे बिहाफ पे, या फिर कोई और जो है मेरा फैमिली मेंबर मस्ती नहीं कर रहा उसके साथ, या कोई भी कर सकता है। तो यहाँ पे इसीलिए वो वेरीफाई करने के लिए जब कभी मैं दूसरे किसी iPhone, समझे मेरा प्राइमरी iPhone है, किसी और iPhone से मैं उससे बात कर रहा हूँ, वहां पे वो कॉन्टैक्ट की वेरिफिकेशन के लिए पूछ सकता है और मैं अपनी की वेरीफाई कर सकता हूँ आई मैसेज के जरिए से ही। तो ये एक बड़ा फीचर है जो एप्पल अपने डिवाइसेस के लिए लेके आने वाला है iOS 16.6 के साथ, जो कि इसके फाइनल स्टेबल वर्जन का मोस्ट प्रॉब्ली हमको देखने मिलेगा। अगली चीज जो यहाँ पे एप्पल ने न्यू लेके आया या फिर फिक्स किया है, पहले जो थी वो है एप्पल का USB 3 कैमरा अडेप्टर। जैसे एप्पल का ये SD कार्ड रीडर है, वैसे एक कैमरा अडेप्टर भी आता है एप्पल का, जिससे आप कैमरा को कनेक्ट कर सकते हैं अपने iPhone के साथ। तो उसके अंदर जो है प्रॉब्लम आ रही थी iPhone के साथ कनेक्टिविटी के अंदर, तो यहाँ पे एप्पल ने वो चीज जो है फिक्स कर दिया इस वाले अपडेट के अंदर, क्योंकि काफी अपडेट से जो है वो काम नहीं कर रहा था। तो आपके पास अगर वो एक्सेसरी है तो चेक करके बताना मुझे जरूर। अगली चीज जो अब यहाँ पे फिर से काम करने लगी है इस अपडेट के अंदर, वो है एप्पल के एयरपॉड्स के साथ अनाउंस नोटिफिकेशन वाला फीचर। तो एयरपॉड्स के अंदर ये चीज जो है सही से काम नहीं करी थी, लेकिन ये प्रॉब्लम एप्पल ने यहाँ पे फिक्स किया है। अब अगली चीज जो यहाँ पे एप्पल ने न्यू ऐड किया है वो है जो नया मैकबुक एयर लॉन्च हुआ है। आपने वीडियो देखा है नहीं देखा चैनल पे I don't know, लेकिन मैं डाल चुका उसका वीडियो 15 इंचेस वाला वो। उसी के साथ जो है मैक स्टूडियो और मैक प्रो, इन तीनों को भी जो है नेटवर्क का सपोर्ट एप्पल ने अब दे दिया है। आप अपने नेटवर्क के अंदर, फाइंड माई के अंदर वो जो डिवाइसेस है उनको भी देख सकते हैं, उनका प्रॉपर आपको लोगो वगैरह देखने मिल जाएगा। अब ये थे What's New एंड जो बग फिक्स यहाँ पे कर दिया एप्पल ने। जो बग फिक्स अभी तक एप्पल ने नहीं किया है उसमें है सबसे पहले नोटिफिकेशन बग। यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन ये झटके से ऐसा आता रहता है, देखिए अब यहाँ पे अटक गया। इस तरीके से जो है आपको नोटिफिकेशन के अंदर प्रॉब्लम देखने मिलेगा। अभी एक ही नोटिफिकेशन है, अगर और होते तो मैं आपको और अच्छे से बता पाता। यहाँ पे देखिए ये जो है सही तरीके से काम नहीं करता, कभी ये लैग होता है, कभी अटकता है। तो ये एक प्रॉब्लम है iOS 16.6 के अंदर। आप बताइए आपके फोन में आपको ये प्रॉब्लम आ रही है या नहीं आ रही। 16.5 में भी आपको सेम प्रॉब्लम जो देखने मिलेगा। और सेम चीज अगर हम मैं iOS 17 में ट्राई करूँ तो यहाँ पे भी आप देखेंगे तो वैसे ही जो है झटके ये मार रहा है। अभी तक एप्पल ने डिसीजन लिया नहीं है कि हमको ये फिक्स करना है नहीं करना है, इसलिए iOS 17 में भी यही प्रॉब्लम है और iOS 16 में भी जो है यही प्रॉब्लम है। देखिए नोटिफिकेशन सेंटर कभी ऊपर जाके अटकता है, कभी जो है नीचे आ जाता है। तो ये तरीके का प्रॉब्लम आपको iOS 16 में 17 में भी देखने मिलेगा, ये अभी तक फिक्स नहीं किया एप्पल ने। अब और एक चीज जो यहाँ पे एप्पल ने फिक्स नहीं किया है वो ये है कि सीरी के साथ आपने देखा होगा 16.5 में एक अपडेट आया था जहाँ पे सीरी के साथ जो है आपका स्क्रीन रिकॉर्डिंग iPhone का वो काम करता था। सीरी को आप बोल सकते थे कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन करो ऑफ करो, वो कर देती, तो वो फीचर अब तक यहाँ पे आया नहीं है। I consider it as a bug कि हाँ भाई ये बग है जो अभी तक सॉल्व एप्पल नहीं कर पाया, जिसकी वजह से यहाँ पे वो अपडेट के अंदर पुश नहीं किया एप्पल ने। अब release Notes चेकआउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे release Notes के अंदर जो नोन इश्यूज है उसका वर्क अराउंड दिया है और ये सारे मैटर एक्सेसरीज से रिलेटेड ही है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और एक्स कोड के अंदर भी एक जो है अभी भी नोन इशू है जिसको एप्पल ने यहाँ पे फिक्स नहीं किया। तो बहुत ज्यादा Bugs नहीं है iOS 16 के अंदर और iOS 16 अब खत्म होने के कगार पे ही खड़ा है। कुछ और अपडेट्स और उसके बाद iOS 17 का फाइनल स्टेबल वर्जन आपको देखने मिलेगा। battery लाइफ की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे ये मेरा प्राइमरी डिवाइस नहीं है, मेरा प्राइमरी डिवाइस है वो जो मैं चला रहा हूँ iOS 17 के अंदर, और जब इसके ऊपर पब्लिक स्टेबल वर्जन आएगा तो उसके बारे में ज्यादा हम बात कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे battery हेल्थ जो है वो चेकआउट कर लेते हैं तो अभी भी 100% है, लेकिन जो iOS 17 वाला iPhone है उस पर धड़ से ड्रॉप हो गई जैसे iOS 17 इंस्टॉल किया था मैंने। तो यहाँ पे ये चीज नुकसान है एक iOS 17 के बेटा वर्जन को डाउनलोड इंस्टॉल करने का, लेकिन उसको यूज करने का और उसको एक्सपीरियंस करने का अपना अलग ही मजा है। बाकी यहाँ पे आपको वो सब दिक्कत नहीं आनी चाहिए क्योंकि ये जो है काफी बेटर स्टेबिलिटी का आता है iOS 17 के मुकाबले। लेकिन जब iOS 17 final stable version आएगा तो वो भी स्टेबल ही रहेगा और कुछ बेटास के अंदर ही iOS 17 जो है वो हमको और स्टेबल देखने भी मिल सकता है। परफॉर्मेंस ओवरऑल जो है मुझे यहाँ पे ठीक ही लगा, कोई इसमें मुश्किल नहीं पेश आ रही है फिलहाल तो। और यहाँ पे एक बार हिस्ट्री देख लेते हैं हमारे स्कोर्स की, जो सीपीयू और जीपीयू है, और अभी मैंने टेस्ट भी किया वो भी आपको दिखा दूंगा। तो पिछला अपडेट जो आया था वो आया था फर्स्ट ऑफ जून को, 1732 और 4359 स्कोर था, और आज है 1747 और 4685, तो स्लाइटली इंप्रूवमेंट है, लेकिन ठीक है वही 19-20 का फर्क, इतना कोई फर्क आपको पड़ेगा नहीं। सिंगल कोर मल्टी कोर का स्कोर बड़ा है। और अगर जीपीयू स्कोर हम देखेंगे तो पिछला था 12,748 और आज का है 12,449, तो अगेन 19-20 का फर्क है, लेकिन इस बार जो है थोड़ा सा घट गया है। वैसे मैक्सिमम जो मैंने इस डिवाइस पे देखा था जीपीयू का स्कोर वो था 13,006 जो एक ही बार आया था, उसके पहले शायद कभी उतना आया नहीं, पर 12,800 तक पहले भी जा चुका है ये स्कोर। अब यहाँ पे iOS 16.6 का जो डेवलपर Beta 3 है गाइस, इसके अंदर ज्यादा आपको जैसे मैंने बताया बहुत सारे चेंजेस देखने नहीं मिलेंगे, और इसका जो फाइनल स्टेबल वर्जन आएगा उसमें आपको चेंजेस देखने मिलेंगे, क्योंकि beta 1, beta 2, beta 3 इस सब में आपको थोड़ा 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 जो है चेंज देखने मिला है। तो फाइनल स्टेबल वर्जन कब आ सकता है, तो अभी उसको टाइम है, क्योंकि एक या दो बेटा वर्जन जो है आपको और देखने मिलने वाले। तो यहाँ पे हम कैलेंडर में चलते हैं और कैलेंडर में चल के देखते हैं कि कब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीक तक या फिर उसके नेक्स्ट वीक में जो है आपको एक और बेटा अपडेट देखने मिलेगा। मोस्ट प्रॉब्ली जो है लास्ट वीक रहेगा जून का, उसमें ही आपको बेटा वर्जन देखना मिलेगा। अगला या तो बेटा फोर रहेगा या rc वर्जन रहेगा और जुलाई फ़र्स्ट वीक में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि iOS 16.6 जो है वो पब्लिक स्टेबल वर्जन रिलीज़ करे। लेकिन आपको इसकी कितनी ज़रूरत है, आप 16.5 पे जो है कंफर्टेबल हो, सही लग रहा है आपको, प्रॉब्लम आ रही है, उसके बारे में मुझे आप कमेंट करके बता सकते हैं। अभी भी नॉर्दर्न इंडिया में बारिश वगैरह नहीं आई है दिल्ली साइड में, तो आपको गर्मी की वजह से प्रॉब्लम हो रही होगी, आपका फोन ओवरहीट हो रहा होगा, I know that. लेकिन उसके लिए समर टिप्स वाली वीडियो मैंने बनाया, वो आप चेक जरूर कीजिए। और iOS 17 का जो डेवलपर बेटा है, ये बेटा वन चल रहा है, बेटा टू भी आप जो है जुलाई फ़र्स्ट वीक में या जून के आखिरी वीक में एक्सपेक्ट कर सकते हो। मोस्ट प्रॉब्ली जुलाई फ़र्स्ट वीक में ही आएगा, इसको टाइम लगेगा। बाद में जो है इनके बेटा वर्जन फटाफट फटाफट आएँगे और जुलाई में ही इनका पब्लिक बेटा वर्जन आपको देखने मिलेगा, जो कि डेवलपर बेटा वर्जन ही रहता है, लेकिन पब्लिक के लिए थोड़ा बाद में रिलीज किया जाता है। बाकी आपको देखना है ये कैसे डाउनलोड इंस्टॉल करना है फ्री ऑफ कॉस्ट 17 का डेवलपर बेटा मुझे कमेंट करके बताइए, मैं वीडियो तो रेडी कर ही चुका हूँ, डालने वाला हूँ, बट आपके उसके बारे में कुछ और सवाल होंगे तो वो भी आप पूछ सकते हैं, तो उसके बारे में इन्फॉर्मेशन भी आपको देने की कोशिश करूंगा। तो ये थी कहानी दोस्तों iOS 16.6 के डेवलपर Beta 3 की। आप कौन से वर्जन पे अपने iPhone को चला रहे हो इसके बारे में मुझे कमेंट्स में लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.